हे नमस्कार दोस्तों, तो यहाँ पे मेरे पास Infinix Note 30 5G जो कि पंद्रह हजार रुपए की प्राइसिंग में आपको एक 5G smartphone मिलता है। पिछले सात दिनों से इसको मैं as a primary device use कर रहा हूं। तो चलो बिना टाइम बर्बाद किए आपको बताता हूं किस तरीके का आपको ये फोन मिल जाएगा। सबसे पहले देखो क्विक अनबॉक्सिंग दिखा दूं तो नॉर्मल टिपिकल आपको Infinix का बॉक्स मिल जाएगा। अंदर हम खोलेंगे, सबसे ऊपर रखा हुआ है फोन। बाकी आपको एक फोर्टी फाइव what का फास्ट चार्जर मिल जाएगा, एक टाइप सी यूएसबी केबल है, कुछ पेपर वर्क्स मिल जाएगा, साथ ही साथ आपको एक बैक कवर एंड आपको एक टेम्पर्ड ग्लास भी इन द बॉक्स मिलता है। यार ये मुझे काफी अच्छी चीज लगी यार कि बॉक्स के अंदर आपको टेम्पर्ड ग्लास कवर सब देते हैं, इवन प्री अप्लाइड आपको इसके अंदर स्क्रीन प्रोटेक्टर जरूर से मिल जाता है। अब देखो सबसे पहले बिल्ड और डिजाइन की बात कर ली जाए तो इस बार मैं कहूंगा Infinix अपने पुराने अंदाज में वापस आ चुका है, क्योंकि ये फोन बड़ा चौड़ा और थोड़ा सा बल्कि भी आपको मिलता है। अब ऑन पेपर वेट 205 ग्राम से ज्यादा मिल जाएगा, वो भी बिना कवर यूज करे तो हाँ थोड़ा सा हाथ में बल्कि ये जरूर से फील होता है। बीच में देखो कि मिडिल फ्रेम आपको प्लास्टिक का फ्लैट एजेस वाला मिलता है, तो हाथ में भी उस तरीके से ग्रिप पड़ता चलती है आपको कि हाँ थोड़ा भारी फोन आपने हाथ में पकड़ा हुआ है, चौड़ा भी है, लंबा भी आपको मिल जाएगा, तो थोड़ा हेवियर साइड में ये जरूर से आपको यहाँ पे फील होने वाला है। बाकी बैक से आप देखो किस तरीके का आपको लग रहा है, क्योंकि ये मैट फिनिश में आता है, आपको फिंगरप्रिंट स्मचेस या स्क्रैचेस बहुत ही कम विजिबल होंगे। प्लास्टिक मटेरियल यहाँ पे अच्छा यूज करा गया है। वैसे I think back से देखने वाइज आपको अच्छा मिल जाता है, लेकिन जरूर से ये एक हल्का फोन नहीं है, थोड़ा हेवियर साइड में आपको ये जाता हुआ मिलेगा। लेकिन अच्छी चीज ये three point five M M jack आपको इसके अंदर मिल जाता है और इसके अंदर डुअल स्पीकर मिलता है, वो भी जेबीएल ट्यून्ड आपको मिलेगा। ऊपर आप ब्रांडिंग भी देख सकते हो। और ये मैं जरूर से कहूंगा कि पंद्रह हजार रुपए के अंदर आपको बेस्ट साउंडिंग स्पीकर मिलता है। एक तो डेडिकेटेड स्पीकर है तो लाउडनेस काफी अच्छी आती है, डीप बेस भी आपको इसके अंदर सुनाई देगा। क्वालिटी वाइज एक नंबर का मिल जाएगा। इवन जो हैप्टिक्स है यानी वाइब्रेशन मोटर की जो परफॉर्मेंस है वो भी इसके अंदर काफी बेहतरीन आपको मिल जाएगी। लेकिन ये बेसिक चीजों के साथ साथ Infinix ने आपको इसके अंदर डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी दिया हुआ है और ये 5G फोन है, डुअल 5G को सपोर्ट करता है। इवन इसके अंदर VoNR 5G का भी सपोर्ट आ रहा था और चौदह 5G के बैंड आपको मिल जाएंगे, तो कनेक्टिविटी वाइज आपको कोई भी इशू नहीं आएगा। इवन 4G प्लस का भी इसके अंदर बढ़िया वाला सपोर्ट मिलता है। इवन इसके अंदर भाई एनएफसी का भी सपोर्ट आपको मिल जाता है। तो पंद्रह हजार रुपए के अंदर बेसिक्स वगैरह अगर आप देखोगे ना तो पूरे तरीके से क्लियर इन्होंने करके दिए हुए हैं। और यहां तक अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई है तो लाइक और सब्सक्राइब वाला बटन है उसको जरूर से दबा देना। अगर आप इसी तरीके की वीडियो एंजॉय करते हो ना तो सब्सक्राइब वाले बटन को तो यार जरूर से दबा ही देना। अच्छा, लेकिन अगर मैं डिस्प्ले वाइज बात करूंगा तो अगर देखो इसके पुरानी जनरेशन से कंपेयर करा जाए जहां पे एमोलेड डिस्प्ले मिलती थी, अब इसके अंदर आ गई है एलसीडी डिस्प्ले। बड़ी सी डिस्प्ले 6.78 इंच की फुल एचडी प्लस 120 हर्ट्ज की ये IPS LCD display आपको मिलती है। एनईजी ग्लास की प्रोटेक्शन मिल जाएगी। अच्छी चीज ये है वाइडवाइन L1 का सपोर्ट मिलता है, यानी full HD content Prime Video या नेटफ्लिक्स पे भी आप स्ट्रीम कर पाओगे। 580 निट्स तक की आपको पीक ब्राइटनेस मिल जाती है। आउटडोर विजिबिलिटी में मुझे कोई समस्या नहीं आई है। एलसीडी होने के बावजूद भी यार डिस्प्ले क्वालिटी वाइज भी मैं कहूंगा बहुत ही अच्छी लगी है। कलर्स वगैरह आपको अच्छे इसके अंदर निकलते हुए मिलेंगे। हाँ, थोड़े से सैचुरेटेड साइड में वो जरूर से रहते हैं, जो कि Infinix की टिपिकल वाली ट्यूनिंग रहती है, लेकिन बहुत ज्यादा ओवर सैचुरेटेड नहीं रहेंगे। आपको दिखने में आप कंटेंट एंजॉय जरूर से करोगे, इतना मैं कह सकता हूं। डिस्प्ले क्वालिटी एलसीडी के हिसाब से टॉप नॉच वाली इन्होंने जरूर से लगाई है। इवन व्यूइंग एंगल्स वगैरह भी बहुत ज्यादा बेहतरीन निकल के आते हैं। ओवरऑल देखो एलसीडी डिस्प्ले, लेकिन पैकेज जो ये ओवरऑल यूज करा है अच्छा आपको यहां पे मेरे हिसाब से मिल जाएगा। बेजल्स वगैरह भी देखोगे आपको काफी पतले मिल जाते हैं, ऊपर आपको वाटर ड्रॉप नॉच नहीं मिलता है, आपको पंच होल मिलेगा इस प्राइस रेंज के अंदर भी कुछ कुछ कंपनियां वाटर ड्रॉप नॉच भी दे रही हैं। तो ओवरऑल I think यार डिस्प्ले क्वालिटी वाइज में मुझे यहाँ पे ये सेटिस्फाइड लगा है, लेकिन पुराने जनरेशन से जरूर से इसके अंदर थोड़ा सा डाउनग्रेड साइड में आपको ये मिलता हुआ मिलेगा। लेकिन जो एक चीजें सेम है वो है डायमेंसिटी का प्रोसेसर। अब इसके अंदर डायमेंसिटी का आपको 6080 वाला प्रोसेसर जरूर से मिलता है, लेकिन वो सिर्फ नाम पे है। मतलब अगर आपको नहीं पता है तो वो रीब्रांडेड वर्जन है Dimensity 810 का। आपको मैंने एक ऐप के अंदर भी चेक करा था, तो वहां पे भी Dimensity 810 ही डिटेक्ट कर रहा था। ऑन पेपर स्कोर्स वगैरह भी देख लो, अच्छे आ जा रहे हैं। अब यहां पे मैं कहूंगा डे टू डे यूज में भी मुझे बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं दिया। अब जब तक आप इसको नॉर्मल टास्क में चलाते हो, जैसे हल्के फुल्के दो तीन आपने ऐप्स वगैरह ओपन कर लिए, लैग्स वगैरह आपको नहीं देगा। लेकिन जहां आप ज्यादा थोड़ी हैवी चीजों में चले जाते हो, जैसे पांच छह ऐप से ज्यादा आपने बैकग्राउंड में खोला हुआ है, थोड़ा सा शटल लैग्स, थोड़ा सा अटकता हुआ कहीं कहीं आपको ये जरूर से महसूस हो सकता है। लेकिन normal day to day use में, डे टू डे काम में पंद्रह हजार रुपए के हिसाब से आपको ये चलता हुआ अच्छा मिल जाएगा। इवन अच्छी चीज मुझे लगी है इसकी गेमिंग, अल्ट्रा सेटिंग तक बीजीएमआई आप इसके अंदर स्मूथ सेटिंग में आप यहाँ पे खेल सकते हो, और उसमें भी यार गेम प्ले मुझे बहुत सही लगा है। साथ ही साथ जायरोस्कोप की भी परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको दमदार मिल जाएगी, मतलब डिले वगैरह नहीं मिलता है। परफॉर्मेंस वाइज भी यार पंद्रह हजार रुपए के प्राइस पॉइंट में मस्त सा आपको ये यहाँ पे मिल जाएगा प्रोसेसर, कोई भी दिक्कत आपको ये I don't think यहाँ पे देने वाला है। और सबसे अच्छी चीज तो मुझे यार इसकी यूआई परफॉर्मेंस लगी। अब जरूर से आप शॉक हो जाओगे, क्योंकि मैं खुद शॉक हो चुका था, क्योंकि यार इस बार इसके अंदर मुझे बिल्कुल भी एड्स नहीं देखने को मिले। इससे कई गुना ज्यादा यार रियलमी के अंदर आपको एड्स मिल जाते हैं। इस बार इसके अंदर यार मुझे कहीं भी एड्स वाली चीजें नहीं मिली। हाँ, ब्लोटवेयर जरूर से आपको मिलेंगे, लेकिन वो भी काफी कम हो गए हैं। Infinix से कुछ ब्लोटवेयर मिलते हैं जिनको मोस्टली आप डिसेबल या अनइंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन कुछ नोटिफिकेशन जरूर भेजते हैं आपको, उनका नोटिफिकेशन डिसेबल करना पड़ेगा, वो भी हटा दे तो बहुत भी ज्यादा स्मूथ और अच्छा मतलब यूआई हो जाएगा। एड्स नहीं है, ये चीज मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगी। अब देखो यूआई इनकी टिपिकल वही चलती हुई आपको मिलती है, लेकिन अच्छा एंड्रॉइड 13 के ऊपर बेस्ड है। एक साल की आपको अश्योर्ड एंड्रॉइड 14 की अपडेट मिल जाएगी। उसके साथ साथ आप देखो इसके अंदर फीचर्स वगैरह बहुत सारे मिलते हैं, बग्स वगैरह आपको बिल्कुल नहीं देखने को मिलेंगे, तो डे टू डे यूज में कोई भी समस्या नहीं देती है। फीचर्स भर के आपको इसके अंदर आ जाते हैं, तो I don't think typical UI में आपको कोई प्रॉब्लम आएगी। बस ये लुक वाइज आपको कितनी पसंद आती है ये भाई आपके ऊपर है, क्योंकि फीचर रिच तो जरूर से है। इवन कॉल रिकॉर्डिंग भी आप इसके अंदर कर सकते हो, वो भी बिना अनाउंसमेंट के, तो वो भी एक अच्छी चीज मुझे यहाँ पे लगती है। बाकी हाँ, आपको इसके अंदर साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, क्विकली वर्क करता हुआ आपको मिलेगा। अब मेन चीज की बात कर लेते हैं जो कि स्टार्ट में मैंने बताया था, बाईपास चार्जिंग। अब देखो 45 वॉट की इसके अंदर चार्जिंग का सपोर्ट तो जरूर से मिल जाता है। अब होता क्या है, बाईपास चार्जिंग फीचर जब आप गेम वगैरह खेलो, अगर आप उसको ऑन करते हो तो जो पावर है डायरेक्टली आपके फोन को चार्ज करने की वजह से डायरेक्टली मदरबोर्ड में चली जाती है। तो एक तरीके से मान लो कंप्यूटर आपका हो जाता है, कोई बैटरी नहीं रहती है, मतलब आपका फोन चलेगा सिर्फ डायरेक्टली पावर से, ठीक है, वो सिर्फ गेमिंग के टाइम पे रहता है। कितना फर्क पड़ेगा यार, अभी मैंने जितनी गेमिंग इसके अंदर करी है उसमें मुझे बहुत ज्यादा फर्क नहीं पता चला। हाँ, हीटिंग वगैरह में थोड़ा बहुत कंट्रोल करके ये जरूर से रखता है, लेकिन आप यार इसके अंदर कितनी तगड़ी गेमिंग कर लोगे वो चीज मुझे इतनी समझ में नहीं आई। दिया है फीचर अच्छा है, काम के लिए उपयोगी, अगर आपके लिए उपयोगी हो जाता है तो ठीक है। बाकी इसके अंदर पीडी चार्जिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है, चार्जिंग भी फास्ट हो जाती है, एक घंटा बीस मिनट के अराउंड लगता है फुल चार्ज होने में ये पैंतालीस वॉट की चार्जिंग से। बाकी फाइव थाउजेंड एमएच की जो बैटरी है तगड़ी तरीके से आपको डेढ़ दिन वाला बैटरी बैकअप निकाल के दे देती है। बाकी इन the end बात कर लेते हैं यार ये कैमरा की। अब देखो बैक से दिखने में बड़े बड़े कैमरा लगते हैं, एक ही कैमरा है लेकिन 108 मेगापिक्सल का और फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिल जाएगा। दोनों से आप 2K तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो, बहुत काफी डिसेंट सी होती है, स्टेबलाइजेशन इतनी कुछ खास नहीं मिलेगी।
स्टेबल वीडियो के लिए 1080p 30 FPS तक आपको जाना पड़ेगा और फ्रंट में भी 2K में हो जाती है, तो ये भी मुझे चीज यार अच्छी लगी वीडियो रिकॉर्डिंग के मामले में। लेकिन जब कैमरा की बात करते हैं, नॉर्मल फोटोज वगैरह की बात करता हूं, तो भाई लिटरली मैं सरप्राइज हूं, 108 मेगापिक्सल वाला सेल्फी कैमरा अच्छी फोटोज निकाल रहा है। चाहे आप लो लाइट के अंदर देखो भाई, इंडोर लाइटिंग के अंदर भी मुझे इसका परफॉर्मेंस काफी सही लगा। आप देखो ट्यूनिंग वही टिपिकल थोड़ी सी सैचुरेटेड वाली इसके अंदर मिलती है, लेकिन ओवरऑल कलर बहुत ज्यादा बूस्ट नहीं होते, कॉन्ट्रास्ट बहुत ज्यादा नहीं होता है, एक बैलेंस चल के इसके अंदर आपको मिलेगा, हल्की सी सैचुरेशन के साथ आपको दिखने में भी अच्छा लगे, डायनेमिक रेंज भी आपको इसकी अच्छी अच्छी मिल जाती है। हाँ, पोर्ट्रेट मोड का इजेक्शन इतना खास नहीं है, लेकिन भाई पंद्रह हजार रुपए की प्राइसिंग में 108 मेगापिक्सल कमाल ढा देता है। वहीं पे लेकिन जब सेल्फी कैमरा आता है पूरा अपोजिट हो जाता है। जितनी तारीफ मैंने यहाँ पे करी है बैक कैमरा से, उतनी बुराई मैं करना चाहता हूं यार सेल्फी कैमरा की। 16 मेगापिक्सल है, लेकिन भाई यार डे लाइट कंडीशन में भी आपको डिटेल नहीं मिलेगी, लो लाइट की तो बात ही भूल जाओ। कलर्स वगैरह तो देखो अच्छे हैं, लेकिन यार जब डिटेल नहीं आती है ना तो यार ये 16 मेगापिक्सल बहुत ज्यादा बेकार लगता है। आप देखो डायनेमिक रेंज भी कुछ कुछ हद तक मेंटेन कर लेता है, लेकिन भाई जब डिटेल नहीं आती, एकदम सॉफ्टर फोटोज निकल के आती है, तो लो लाइट के अंदर खास करके यार बहुत ज्यादा वो पुअर लगता है। I think selfie camera की परफॉर्मेंस यहाँ पे थोड़ी बेटर करी जा सकती है। और उसके अलावा I don't think यार इस फोन के अंदर कोई आपको समस्या मिलेगी। फिलहाल मार्केट के हिसाब से आपको अच्छा फोन पंद्रह हजार रुपए के अंदर मिल जाता है, जो कि आप अगर कंसिडर करना चाहो तो जरूर से कर सकते हो। बाकी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन खुला है, वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। मिलता हूं आपसे नई वीडियो में, till then take care, bye bye.